दोस्तों ये है oximeter, आज के टाइम में हर घर की ज़रूरत है ये। क्या आपने सोचा है कि इसको अलग-अलग उंगलियों में लगाने पर क्या आउटपुट भी अलग-अलग आएगा, रीडिंग भी अलग-अलग आएगी? ये आज का एक्सपेरिमेंट है, इसको अलग-अलग लगा के देखेंगे और देखेंगे कि रीडिंग किस तरीके से आती है। तो सबसे पहले थंब यानी कि अंगूठे के अंदर हम लगाएंगे और ये oximeter ऑन हो गया है, रीडिंग लेना इसने स्टार्ट कर दिया है। और ये देखिएगा थंब के अंदर जो ऑक्सीजन का लेवल है वो 95, 96% आ रहा है और जो हार्ट बीट आ रही है वो 75 पल्स आ रही है, 75, 73। तो ये कुछ ऊपर नीचे भी होता रहता है एक दो पॉइंट, एक दो परसेंट के हिसाब से। अब लगाते हैं इसको इंडेक्स फिंगर में और देखते हैं यहाँ पे क्या रिजल्ट आता है। तो यहाँ पे देखिए रिजल्ट बेटर है, 98% है, 78 हार्ट बीट है। तो यानी कि पहले से जो परसेंटेज है ऑक्सीजन का जो लेवल है वो ज़्यादा दिखा रहा है इस वाली फिंगर में। अब लगाते हैं इसको मिडल वाली फिंगर में और यहाँ पे देखते हैं यहाँ पे क्या रिजल्ट आता है। वैसे बोला यही जाता है कि मिडल फिंगर में लगाना चाहिए, यहाँ भी देखिए सेम है, 98% oxygen level है और 77 पल्स है। जो पल्स आ रही है वो 77 की आ रही है और 98% का oxygen level है। अब नेक्स्ट में लगाते हैं जिसको कहते हैं रिंग और देखते हैं कि यहाँ भी रिजल्ट सेम रहता है। यहाँ थोड़ा सा बेटर है और ज़्यादा बेटर है, यहाँ पे 99% आ रहा है। जो ऑक्सीजन का लेवल है वो दोस्तों 94 से 100% के बीच होना चाहिए, जो नॉर्मल में काउंट होता है। 94 से नीचे है तो वो कहीं ना कहीं कम काउंट होता है। अब लगाते हैं लास्ट वाली फिंगर जिसे बोलते हैं लिटिल फिंगर, और यहाँ पे भी बेटर ही आ रहा है थोड़ा सा। यहाँ पे भी 99 का प-, ऑक्स-, अ, जो oxygen level है और जो pulse rate आ रही है वो आ रही है 75, 73। देखते हैं यहाँ पे दोबारा से चेंज होता है या नहीं होता है, अभी भी उतना आता है। तो पहले यहाँ पे 98% के आसपास दिखा रहा था, अब देखो 99% दिखा रहा है। तो ऑक्सीजन का लेवल थोड़ा-थोड़ा ना बॉडी के अंदर चेंज भी होता रहता है। जैसे जैसे आप ऑक्सीजन को ज़्यादा इनहेल करेंगे वैसे वैसे ऑक्सीजन की या ब्लड आपका ज़्यादा पंप होगा तो ऑक्सीजन का लेवल भी उस हिसाब से बढ़ जाता है। तो इसलिए कहा जाता है खुले में सांस लीजिएगा, योगा कीजिएगा, पार्क वगैरह में जाइएगा। अभी तो सब घर में बंद है, सिचुएशन इतनी बुरी है, बट अगर आप कर सकते हैं तो योगा करिएगा, खुली सांस लीजिएगा। अगर आपके छत है, छत पे जाइएगा शाम को मॉर्निंग टाइम पे, तो उससे ऑक्सीजन का लेवल आपकी बॉडी में थोड़ा अच्छा ही मेंटेन रहेगा और अपनी इम्यूनिटी को स्ट्रांग भी रखिएगा। तो इस वाले एक्सपेरिमेंट से देखिए थोड़ा सा फ़र्क आता है, बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं आता। देखिए यहाँ पे 96, 97 दिखा रहा है। जो मिडल वाली फिंगर थी, जो आपकी इंडेक्स फिंगर, फिंगर थी या लिटिल फिंगर थी, उसमें 99 भी दिखा रहा है। तो थोड़ा सा 1-2% का फ़र्क है, बहुत ज़्यादा नहीं है, बट एडवाइस मिडल फिंगर के लिए होता है, तो मिडल फिंगर में ही चेक कीजिएगा या थंब में चेक कीजिएगा। ये मैंने गूगल भी किया था तो उस पर मिडल और थंब का ही आ रहा था। आप भी अपने हिसाब से चेक कर सकते हैं, आपके, अ, कोई डॉक्टर हो नॉलेज में तो भी चेक कर सकते हैं। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा दोस्तों।